नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। दोस्तों, BPSC previous year question series में आज हम लोग करने वाले हैं भारतीय राजनीति में भाषा की भूमिका, साथ ही बिहार में जो इसके लिए प्रावधान किए गए हैं उसको भी जानेंगे। BPSC previous year question series में कई सारे प्रश्नों को अभी तक हम लोगों ने कवर कर लिया है, तो यदि आपने उसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। इसके अलावा कई साथी जो हैं अलग-अलग क्वेश्चन की डिमांड कर रहे हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा समय दीजिए, सभी प्रश्नों को ज़रूर जो है कवर किया जाएगा। बाकी यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वीडियो अच्छा लगता है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, आपका शेयर ही हमारा सहयोग है। अपना आज का सवाल है कि भारतीय राजनीति में भाषा की भूमिका की विवेचना कीजिए। बिहार में भी भाषा संख्यालघुओं के लिए प्रावधानों का उल्लेख करिए। कहता है कि भाषा मानवीय व्यवहार तथा पूरे समुदाय को संगठित करने का एक महत्वपूर्ण साधन है। भारत जैसे बहुभाषी देश में भाषा के साथ साथ दो समस्याएं जुड़ी हुई है। पहला है, एक आम भाषा राष्ट्रीय जीवन का एक अनिवार्य तत्व प्रतीत होती है। दूसरा, भाषा किसी जातीय समूह की सही पहचान होने के कारण वह भाषाई समूह अपनी भाषा के संरक्षण और विकास के प्रति चिंतित रहते हैं। अतः मुख्य समस्या विभिन्न भाषाओं तथा संस्कृति के बीच एक समान राष्ट्रीय जीवन को विकसित करना है। कहता है कि भारतीय राजनीति में भाषा के आधार पर तीन मुद्दे आज़ादी पूर्व से ही उभर चुके थे। पहला जो मुद्दा था, स्वतंत्र भारत की राजभाषा का सवाल, क्षेत्रीय भाषाओं की स्थिति, विशेषकर उन भाषाओं की जिनके बोलने वालों की संख्या करोड़ों में थी, और तीसरा है भाषाई आधार पर राज्यों का गठन। अंग्रेजी राज में वर्ष 1901 में हुई जनगणना के अनुसार भारत में एक सौ उनासी, एक सौ उनासी भाषाएं तथा 544 बोलियां प्रचलन में थी। इनमें से कुछ को बोलने वालों की संख्या करोड़ों में थी, जबकि कुछ भाषाओं का प्रयोग मात्र 25 से 50 लोगों के समूह द्वारा ही किया जाता था। राजभाषा के रूप में अंग्रेजी तो प्रचलित थी ही, और यहाँ यही विभिन्न भाषाई समुदायों के विशिष्ट वर्ग की भाषा भी थी। अंग्रेजी का राजभाषा के रूप में बने रहना राष्ट्रीय गौरव या राष्ट्रीय भावना के प्रतिकूल था। अतः अंग्रेजी के विकल्प की तलाश स्वतंत्रता आंदोलन के क्रम में होने लगी और सर्वमान्य रूप से सभी राष्ट्रीय नेताओं ने हिंदी को राष्ट्रभाषा और भावी राजभाषा के रूप में स्वीकार कर लिया था।
लेकिन आज़ादी बाद जो है हिंदी बनाम अंग्रेजी विवाद काफ़ी गहरा गया। दक्षिण भारत में हिंदी का प्रबल विरोध किया गया। अन्य क्षेत्रीय भाषाओं के संरक्षण, विशेष स्थिति आदि के दावे प्रस्तुत किए गए। अंततः समझौते के रूप में हिंदी को तो राजभाषा का दर्जा दिया गया, लेकिन अंग्रेजी को भी सह राजभाषा के रूप में बनाए रखा गया एवं आठवीं अनुसूची की व्यवस्था कर क्षेत्रीय भाषाओं के दावे को समर्थित कर दिया गया। आरंभ में अंग्रेजी को पंद्रह वर्षों के लिए सह राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया, लेकिन बाद में अहिंदी भाषी दक्षिण राज्यों की भावनाओं को देखते हुए इसे तब तक सह राजभाषा के रूप में बनाए रखने का निर्णय लिया गया जब तक अहिंदी भाषी राज्य खुद अंग्रेजी को हटाने की पहल न करें। कहता है कि आठवीं अनुसूची के अंतर्गत आरंभ में चौदह भाषाओं को शामिल किया गया। बाद में जन भावनाओं को पुष्ट करने के लिए समय समय पर अन्य भाषाओं को भी शामिल किया गया। ये देखिए पीटी में बहुत पूछता है। सिंधी को इक्कीसवें संविधान संशोधन द्वारा, नेपाली, कोंकणी, मणिपुरी को इकहत्तरवें संविधान संशोधन एवं सौवें संविधान संशोधन द्वारा मैथिली, बोडो, संथाली व डोगरी को शामिल किया गया है। ये यहाँ पर थोड़ा सा देख लीजिएगा आप लोग, ये मुझे मिस्टेक लग रहा है हमको। कहता है इन 22 राजभाषाओं को बोलने वालों की संख्या लगभग 90 प्रतिशत है, जिनमें 46 प्रतिशत लोग हिंदी बोलते या समझते हैं। भाषा के आधार पर राज्यों के निर्माण की मांग की राजनीति भी काफ़ी सक्रिय रही। कई भाषाएँ दंगे जो हैं हिंसक घटनाएँ हुई जिनमें सैकड़ों लोग मारे गए। राष्ट्रीय भाईचारे की भावना को ठेस लगा। सर्वप्रथम 1956 में तेलुगु भाषी क्षेत्र को भाषा के आधार पर अलग राज्य का दर्जा दिया गया। फजल अली आयोग की रिपोर्ट के आधार पर भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन भी हुआ। समकालीन महाराष्ट्र के गुजराती भाषी क्षेत्रों को एक नया नाम देकर गुजरात राज्य बनाया गया। 1966 में पेप्सू राज्य के पंजाबी भाषा क्षेत्र को पंजाब एवं हिंदी भाषी क्षेत्र को हरियाणा राज्य बनाया गया तथा एक केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का भी निर्माण किया गया। बात करें बिहार की तो कहता है बिहार राज्य में प्रचलित भाषाओं या बोलियों में मुख्यतः मैथिली, भोजपुरी, अंगिका, वज्जिका एवं मगही का स्थान आता है। संविधान के अनुच्छेद 345 के तहत प्रत्येक राज्य को अपना कार्य करने के लिए या एक या उससे अधिक भाषाओं को अपनाने का अधिकार दिया गया।
इसी अधिकार के आधार पर बिहार विधानमंडल ने अल्पसंख्यक समुदाय की भाषा के लिए प्रावधान किया है। बिहार सरकार द्वारा उर्दू को द्वितीय राजकीय भाषा का दर्जा दिया जा चुका है। अल्पसंख्यक बच्चे अपनी प्राथमिक शिक्षा अपनी मातृभाषा में ले सकें, ऐसी व्यवस्था बिहार सरकार द्वारा की गई है। समय समय पर उर्दू विद्यालयों की बुनियादी सुविधाओं, शिक्षकों की नियुक्तियाँ आदि की कोशिशें होती रहती है। बिहार साहित्य अकादमी द्वारा अन्य अल्पसंख्यकों की भाषा को प्रोत्साहन देने का कार्य भी किया जाता रहा है। संवैधानिक प्रावधानों के अनुरूप भाषाई अल्पसंख्यकों के साथ कोई भेदभाव नहीं किया जाता है। अल्पसंख्यक बालकों के लिए विशेष विद्यालय, छात्रवृत्ति योजनाएं, परीक्षा पूर्व प्रशिक्षण, अलग छात्रावास आदि की व्यवस्था भी की जाती रही है। भारतीय संविधान में भाषाई अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण हेतु निम्नलिखित प्रावधान किए गए हैं। तो ये प्रावधान क्या हैं? अनुच्छेद उनतीस। नागरिकों को इस अनुच्छेद के द्वारा विशिष्ट भाषा, लिपि, संस्कृति को अक्षुण्ण बनाए रखने का अधिकार दिया गया है। इस अनुच्छेद में कहा गया है कि राज्य पोषित या राजनिधि से मदद प्राप्त किसी शिक्षण संस्थान में प्रवेश भाषा, धर्म आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। बात करें अनुच्छेद तीस की तो इसमें कहता है, इसके अनुसार धर्म या भाषा के आधार पर किसी अल्पसंख्यक वर्ग को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थानों की स्थापना और प्रशासन का अधिकार होगा। राज्य किसी शिक्षा संस्था के प्रति इस आधार पर विभेद नहीं करेगा कि वह धर्म भाषा के आधार पर किसी अल्पसंख्यक वर्ग के प्रबंधन में है। अनुच्छेद 350 ए सातवें संविधान संशोधन 1956 द्वारा यह व्यवस्था की गई कि हर राज्य का स्थानीय प्राधिकारी भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के बालकों को प्राथमिक अपनी मातृभाषा में प्राथमिक शिक्षा देने का प्रयास करेगा। आगे कहता है, सातवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान में अनुच्छेद 350 बी जोड़कर यह व्यवस्था की गई कि भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के लिए राष्ट्रपति एक प्राधिकारी की नियुक्ति करेगा जो भाषाई अल्पसंख्यक वर्गों के रक्षापायों से संबंधित सभी मामलों की पड़ताल करेगा तथा तत्संबंध रिपोर्ट राष्ट्रपति को देगा। तो ये।